नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि लोसार एच टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, लोसार एच टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और लोसार एच टैबलेट की वज़र से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि लोसार एच टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में लोसार एच के अंदर दवाओं का कॉंबिनेशन होता है। Looser Edge Tablet का उपीओक blood pressure को कम करने के लिए और शरीर में सूर्जन को कम करने के लिए किया जाता है। लंबे समय तक blood pressure अधिक रहने की वजह से लक्वा लगने का दिल का दौरा पढ़ने का और किडनी खराब होने की समस्याय होने का जोखिम अधिक हो जाता है शरीर में लिवर, किडनी और दिल से संबंधित बीमारियां होने की वज़ा से पैरो या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है इसलिए सूजन को कम करने के लिए भी डॉक्टर लोसार एच टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं लोसार एच टैबलेट को लेने के बाद पेशाब अधिक आता है इसलिए डॉक्टर लोसार एच टैबलेट को उन लोगों को भी लेने की सला दे सकते हैं जिन व्यक्तियों को कोई किड़नी से संबंधित समस्या है या जिन लोगों की किड़नी अच्छी तरह से काम नहीं करती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि लोसार एच टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में लोसार एच टैबलेट की वज़से कोई सीरियस साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में लोसार एच टैबलेट की वज़से चक्कर आ सकते हैं सिरदर्ध हो सकता है कानों में कुछ ब टैबलेट की वजह से शरीर में पानी की कमी हो सकती है और शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स का संतुलन बिगर सकता है इलेक्ट्रोलाइट्स जैसे सोडियम, पोटैशियम और कैल्शियम का संतुलन बिगर सकता है अगर आपको लोसार एच टैबलेट को लेने के बाद शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी, चक्कर आना, मासपेशियों में एठन, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और मुँ में सुखापन होता है तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए लोसार एच टैबलेट की वज़े से शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा हो सकती है शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा होने पर किड्नी की कार्यप्रणाली बिगर सकती है इसके अलावा लोसार एच टैबलेट की वज़े से ब्लड प्रेशर कम हो सकता है लोसार एच टैबलेट की वज़से अन्य साइड इफेक्ट्स भी पॉसिबल है अगर आपको लोसार एच टैबलेट को लेने के बाद कोई भी असामान्य लक्षन होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की लोसार एच टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में लोसार एच टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है LOSAR H Tablet को शाम के 4 बजे के बाद लेना recommended नहीं होता है क्योंकि LOSAR H Tablet को लेने के बाद पेशाब अधिक आता है अगर आप LOSAR H Tablet को शाम के समय लेते हैं तो आपको रात के समय बार बार पेशाब के लिए जाना पड़ सकता है अगर किसी व्यक्ति को पेशाब नहीं आ रहा है या जिन व्यक्तियों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ने की वज़़ से पेशाब कमा रहा है ऐसे व्यक्तियों के लिए LOSAR H Tablet का सेवन करना recommended नहीं है और ऐसे व्यक्तियों को डॉक्तर की सला के बिना LOSAR H Tablet को नहीं लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की LOSAR H Tablet को कैसे लेना recommended होता है LOSAR H Tablet को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर लोसार एच टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला देते हैं लोसार एच टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलद-अलग हो सकती है इसलिए आपको लोसार एच टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्तर की सला के बिना लोसार एच टैबलेट को नहीं लेना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं लोसार H टैबलेट को ले सकती है या नहीं pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए लोसार H टैबलेट का सेवन करना recommended नहीं है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लोसार H टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लोसार H टैबलेट को नहीं लेना प्रवादी